नमस्कार सभी भाई बहनों को एवं प्यारे बच्चों को rama arts ambikapur के तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आज हम आप आपके लिए पेंटिंग स्केचिंग चित्रकारी एक दिन में सीखें। इसमें हम ढ से ढक्कन चित्र भी हम बनाएंगे एवं राइटिंग भी रख करेंगे मोटे अक्षरों में। ढ से ढक्कन, किसी का भी ढक्कन हो, किसी भी डब्बे का हो, किसी भी नाली का हो, किसी भी जार का हो, ढक्कन, ढ से ढक्कन कहलाता है। यह हमारा ढ से ढक्कन तैयार है। उसी के साथ में हम एक ढक्कन का भी निर्माण करेंगे, कोई भी ड्रम वगैरह का भी। ये हमारा राउंड, बीच में एक हैंडल एवं उस हैंडल को ब्लैक कलर से कर देंगे, लोहे का रहेगा। और नीचे को हम सीमेंट रूपी बना देंगे, सीमेंट का ढक्कन रहे या लोहे का ही समझ लीजिए। हम नीले से हम इसको करेंगे, दूसरे कलर से भी कर सकते हैं। हैंडल को डार्क ही बनाइएगा, क्योंकि प्लेट को भी रंगेंगे तो अलग दिखना चाहिए। और इसी के साथ ढ से ढक्कन हमारा तैयार हो गया है। कलर करेंगे। कलर का टेक्निक हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि ना ज़्यादा गाढ़ा लेंगे ना पतला लेंगे, और हो सके तो डबल डबल ही करेंगे। ये ढ से ढक्कन बहुत ही जगह उपयोग किया जाता है। यह जो है पेंटिंग हर प्रकार से आपको सीखने में मदद करेगी। ब्रश के हिसाब से ही उसको ले जाना है और थोड़ा सा कलर लेके सबको मिला देना है। कहीं जो फीका दिख रहा है वगैरह वगैरह को। और हम अब ढक्कन को पेंटिंग करेंगे। ये नीला कलर का उपयोग हमने लिया है। थोड़ा सा मिक्स कलर नहीं हमने लिया है, सिंगल ही हमने लिया है। कुछ लाइट टाइप का इसका ढक्कन का कोर को बनाएँगे कि थोड़ा अलग दिखे। ये हमारा अब बेस बनाएँगे नीचे का। बेस जो ढक्कन रखा था उससे पहले हम स्केचिंग कर लेते हैं अपना परछाई का, लेटर का परछाई का। और यह हमारा तैयार हो चुका है इसका परछाई। अब हम ढक्कन के नीचे का डाल देते हैं परछाई। कोई भी कलर से आप डाल सकते हैं। ये बेस बना दे रहे हैं ढक्कन, लगेगा कि ज़मीन में है करके उस टाइप का। और यह इधर से ढक्कन हमारा तैयार हो गया है। आशा करता हूँ मेरे भाई एवं छोटे बच्चे लोग अभी तक कुछ न कुछ या बहुत कुछ सीख गए होंगे। ये जानकारी बहुत ही ज़रूरी था, है कि आज हमारे समय में सिखाने वाले कम ही हैं। टेक्निक सही होता है तो सभी को सीखने में अच्छा लगता है। और यह सबसे कारगर तरीका है। धन्यवाद।